खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
तो हेलो गाइज, कैसे हो? Welcome to the new video. और भाई अभी जैसा सीन चल रहा है ना, तो भाई मुझे पूछना नहीं चाहिए आप कैसे हो, क्योंकि जो आपका हाल हो रहा है वही मेरा हाल हो रहा है। हम सब भाई इस टाइम सब बुरे हैं। तो गाइज़ जैसे कि आपको पता ही होगा कि कल PUBG mobile के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे एक पोस्ट आई थी जिसमें ये लिखा हुआ था कि PUBG mobile के सारे सर्वर्स तीस अक्टूबर को बंद हो जाएंगे, यानी कि सारे के सारे सर्वर शट डाउन कर देंगे और PUBG mobile जो चल रहा था वो चलना बंद हो जाएगा। और भाई ये PUBG mobile और PUBG mobile lite दोनों के लिए एप्लीकेबल है। तो भाई दो सितंबर को PUBG mobile ban हुआ था और भाई एक सौ सोलह ऐप्स और बैन हुई थी। और भाई PUBG mobile के सर्वर डाउन नहीं हुए थे, लेकिन हम खेल पा रहे थे अब तक, अब भी खेल पा रहे हैं। अभी मैंने गेम खोल के देखा, मैं खेल के ही आया हूँ, लेकिन निन्यानवे परसेंट चांस है कि आज सर्वर डाउन हो जाएंगे और भाई अब हम PUBG mobile नहीं खेल पाएंगे। तो गाइज़ वो फेसबुक पोस्ट मैं आपको पढ़ाऊंगा नहीं, क्योंकि भाई आपने वो पढ़ी होगी और भाई बहुत बार पढ़ी होगी इस टेंशन में कि भाई ये सच है या झूठ, तो वो आपको दोबारा दिखाने का फ़ायदा तो है नहीं। लेकिन भाई एक GOOD NEWS की बात भी है और वही टॉपिक खैर इस वीडियो का है कि भाई जैसे ये फेसबुक पे अनाउंस हुआ कि PUBG mobile ban हो जाएगा, मतलब सर्वर शट डाउन हो जाएंगे, एक अनाउंसमेंट और हुई। भाई PUBG mobile की तरफ से एक नोटिस आया कि भाई वे एक South Korean company Krafton Incorporation उनके साथ मर्ज करने वाले हैं। इसका मतलब ये है भाई कि जो PUBG mobile के पब्लिशिंग राइट्स थे टेंसेंट के पास, जो कि एक चाइनीज़ कंपनी है, अब वो इंडिया के लिए साउथ कोरियन कंपनी क्राफ्टन के पास चले जाएंगे। तो भाई आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि भाई ये कब होगा, कब से शुरू होगा, या फिर कब ऐसा होगा जब वो क्राफ्टन के पास जाएंगे। तो भाई डिटेल्स में ये पता चल रहा है कि सेकेंड ऑफ दिसंबर यानी कि दो दिसंबर को भाई ये प्रोसेस शुरू होगा। जैसा कि भाई आप इस आर्टिकल में देख सकते हो, PUBG corporation which provides PUBG will inform users of personal information transfer in accordance with merger. PUBG corporation will be merged into Krafton Incorporation as of December two twenty twenty. तो भाई इसका मतलब यही है जो मैंने बताया कि PUBG अपने पब्लिशिंग राइट्स क्राफ्टन को दे देगी दो दिसंबर तक। एक और आर्टिकल है, accordingly personal information of PUBG users will be transfer to Krafton Incorporation. इसका मतलब ये है कि जो भी आपकी आईडी की इंफॉर्मेशन थी वो भी क्राफ्टन को सर्विस के लिए आपके लिए आपकी पहुंचाई जाएगी। तो भाई इसका मतलब ये है कि हमें अपनी पुरानी आईडी भी वापस मिल सकती है अगर PUBG mobile का नया वर्जन आएगा तो। Krafton will retain and use personal information only within the same scope as before and within the scope of obligation under related laws. तो भाई ये मतलब है कि जो जो वो हमारी इन्फॉर्मेशन लेता है PUBG mobile, वो ये ट्रांस इसको ट्रांसफ़र कर दी जाएगी और उस इन्फॉर्मेशन का इसीलिए यूज़ किया जाएगा जिससे हम अपनी आईडी में चीज़ें वो सब सेव वेव करते थे, मतलब जैसा पहले होता था वैसे ही होगा। तो भाई एक अच्छी खबर भी है कि जब क्राफ्टन के साथ PUBG mobile की पार्टनरशिप होगी तो हमें अपनी पुरानी आईडी भी वापस मिल जाएगी।
और भाई जो सब मैंने ये बताया, मैं ऐसे ही हवा में गोलियां नहीं चला रहा भाई, ये PUBG mobile official की तरफ से स्टेटमेंट आई है। तो भाई इस वीडियो में मैंने इन शॉर्ट यही बताया है कि GOOD NEWS ये है कि जो PUBG mobile का टेंसेंट के पास पार्टनरशिप थी, अब उसके बाद वो चली जाएगी साउथ कोरियन कंपनी क्राफ्टन के पास। इसका मतलब या तो यही PUBG mobile वापस आएगा टेंसेंट की जगह क्राफ्टन बन के, लेकिन भाई टेंसेंट भी एक बहुत बड़ी कंपनी है, ये एकदम से इनको नहीं हटा सकते। तो मेरे ख्याल से इंडिया के लिए अलग वर्जन लाएंगे जिसमें टेंसेंट की जगह क्राफ्टन होगा और हमें अपनी आईडी भी वापस मिल जाएगी। तो भाई और इसमें ऐसे होगा जैसे कोरियन वर्जन ग्लोबल वर्जन के साथ खेल सकते हैं, ऐसे इंडियन वर्जन के लोग भी ग्लोबल वर्जन के साथ खेल पाएंगे। तो भाई इन शॉर्ट PUBG mobile वापस आ जाएगा, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। दो दिसंबर की डेट लिखी है भाई इसमें, पोस्टपोन भी हो सकती है। तो भाई हमें कम से कम अभी दो महीना तो रुकना पड़ेगा, लेकिन दो दिसंबर के बाद से हम PUBG mobile दोबारा खेल पाएंगे। तो भाई यही था इस वीडियो में, मैंने आपको ये वीडियो इसीलिए बनाई जिससे मैं आपको ये सब चीज़ें बता सकूं। तो गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ खुशी मिली हो तो भाई इस वीडियो को लाइक कर दो, और चैनल पर नए हो तो भाई सब्सक्राइब भी कर दो, और भाई वीडियो पे कमेंट करके ज़रूर बता देना कि भाई पबजी की याद आ रही है इतने, अब आप क्या करोगे। अगर भाई PUBG mobile बैन हो गया तो आप कोरियन वर्जन खेलोगे या फिर नहीं खेलोगे, और कोरियन वर्जन भी बैन हो गया तो भाई आप फिर क्या खेलोगे, ये कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरे को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना। तो मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।